तो ये वीडियो शाम के ही, शाम से स्टार्ट किया है एंड आप देख सकते हैं दक्ष सो के जग चुके हैं और मेरे हस्बैंड भी थोड़ा थोड़ी देर आराम किया था उन्होंने भी। कमरे में सिर्फ और सिर्फ एक लाइट जल रही है बहुत धीमी वाली, बिकॉज़ अभी भी ये लोग दोनों बच्चे मेरे दोनों सो के उठे हैं, तो धीमी जली एक लाइट जलाई गई है। एंड मैं किचन में हूँ, चाय चढ़ाने गई थी। ये जो क्लिप है मेरे हस्बैंड ने शूट की थी। एक्चुअली ना दक्ष थोड़ा सा चल रहा था, खुद से दस बारह कदम चल लेता है तो बड़ा ही अच्छा लगता है। वही हम लोग रिकॉर्ड मतलब ये रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रहे थे कि दिखाएंगे, घर में भेजेंगे क्लिप, लेकिन जब कैमरा उठाया तब उसने चलना बंद कर दिया, घुटनों घुटनों चलने लगा। तो वही है, दक्ष की कुछ शरारतें इस तरीके से बढ़ती जा रही हैं। साथ ही साथ चाय बन रही है, मैं किचन में बना रही हूँ, साथ में डिनर की तैयारी कर रही हूँ। तो अरहर की दाल मैंने रखी है क्योंकि अक्सर मैं दाल ज़रूर बनाती हूँ, जहाँ एक सुबह अगर नहीं बनी तो शाम को बनेगी, क्योंकि दाल बहुत पसंद है हम लोगों को और हमारे यहाँ रेगुलर बनती भी है। और ख़ासकर ये येलो वाली दाल, पीली वाली, आई मीन अरहर की दाल। और दालें सारी बहुत पसंद हैं हम सभी को और हम लोग आए दिन एक एक दिन छोड़ छोड़ के दूसरी तीसरी दालें बदल बदल के खाते भी हैं। तो यहाँ पे मैं दाल चढ़ा दूँगी, साथ ही चाय बन रही है तो चाय पियेंगे। एंड अभी मुझे बहुत सारा काम भी करना है तो वो भी निपटाएंगे। एंड यहाँ पर हाँ, चाय अभी करीबन शाम के छः बज रहे होंगे तब हमने चाय बनाई थी। आजकल ना दिन देर में ढलता है, इस वजह से देर से सब चीज़ें करने को मन करता है। पहले क्या होता था, साढ़े चार कभी पाँच बजे ही चाय बना के पी ली एंड आठ दस बजा तो खाना आना बन गया। फिर साढ़े मतलब खाने का हम लोग का टाइम तो नौ बजे का ही रहता है, रात को नौ बजे ही डिनर करते हैं, चाहे वो सर्दी हो या गर्मी हो कोई भी मौसम हो, हम लोग इसी टाइम ही करते हैं। और आजकल ना बच्चों की वजह से हम लोगों को देर में सोने को मिल पाता है, क्योंकि काम ही ले, लेट निपट पाते हैं और उसके बाद मुझे एडिटिंग वगैरह करना होता है तो मेरे इंतज़ार रहता है, या फिर बच्चे को बाहर ले जाओ खिलाने, मतलब छत की तरफ, तब मैं एडिटिंग करूँ ताकि मुझे परेशान ना करे, और या फिर या सो जाए वो तब मैं काम करूँ। तो उसके सोने का वेट करती हूँ तो रात के बारह तो बज ही जाते हैं, तो इसी वजह से मेरी नींद भी नहीं पूरी हो पाती है। रात को देर से सो और सुबह जल्दी उठो, काम में लगो। थोड़ी सी थकान भी हो गई है, मैं वीक भी हो गई हूँ, बहुत ज़्यादा वीक हो गई हूँ। कुछ लोग कमेंट करते हैं दीदी आप बहुत ज़्यादा वीक हो गए हैं, तो जी हाँ, मैं बहुत वीक हो गई हूँ। शायद मेरे वीक होने की वजह से मेरे कपड़े ना पतले, मतलब मैं पतली हो गई हूँ और मेरे कपड़े ढीले होने लगे हैं। ऐसा कोई लोग पूछते हैं कि ना कि क्या किया है आप इतनी पतले हो गए हो, ऐसा कोई अलग से कुछ डाइट चार्ट भी नहीं किया है, आजमाया है, जैसे कि कोई डाइटिंग भी नहीं की है मैंने, ना ही कोई एक्सरसाइज की है। हाँ, लेकिन अपने घर के काम मैं खुद करती हूँ। तो चाय बन गई, आ जाइए आप लोग भी पी लीजिएगा।
हाय गाइस, तो अभी मैं दाल चढ़ा कर आई हूँ और चाय बना ली है, चाय पी ली हूँ। और आज मैंने ना अपनी ये निकाली है जो मेरी बहन ने मुझे दी थी, ये मायके से ही लाई थी मैं, तो इनको निकाला है लगाने के लिए, बट अभी तक सो रहा है। अभी टाइम बताऊँ तो आठ बज चुके हैं वो बहुत धीमे से रखना पड़ता है, वरना ये जग जाएगा दक्ष। तो आठ बज गए हैं और चाय पीने के बाद हस्बैंड जी ज़रा पास की दुकान पर गए हैं, कुछ मंगाया था मैंने तो वही लेने गए हैं। और एक ये है, ये जो साइड में लगाया जाता है दरवाजे के साइड में। अच्छा मैंने क्या सोचा है, वैसे तो मैं इसको कहीं भी लगा दूँ, दरवाजे के साइड में या फिर मेन गेट के साइड में या फिर रूम के बाहर किसी भी दरवाजे पे, बहुत ही अच्छा लगेगा। लेकिन मैंने कुछ अलग सोचा है, ये जो मेरे घर है यहाँ पर पेंट वगैरह नहीं है। और आप लोग देख रहे हो कि मेरे बेडरूम की जो वॉल है वो बहुत ही खाली दिखती है, बहुत ज़्यादा। और इसकी वजह से मैंने उसमें एक बार स्टिकर भी लगाया था, लेकिन वो उस पुट्टी ना होने की वजह से वो भी निकल गया स्टिकर भी। इस वजह से वो जगह खाली ही रहती है। तो मैंने सोचा है बेड के ऊपर काफ़ी ऊंचाई के साथ, ऊंचाई पे बीच में ये वाला जो बचता है, ये वाला, और साइड में किनारे किनारे ये दोनों लगा दूं तो कैसा लगेगा, अच्छा लगेगा कि नहीं। अभी तक सो रहा है, जब वो जग जाएगा तब मैं लगाऊंगी, तब मैं दिखाऊंगी कैसा लग रहा है। अच्छा लगेगा तो मैं रहने दूंगी। एक्चुअली बेडरूम ना थोड़ा सा खाली खाली लगता है और हम लोगों ने सोचा है एक कोलाब बनाने का, ताकि फ़ोटो फ्रेम या फिर अपनी मैरिज का फ़ोटो फ्रेम कुछ भी कुछ लगाने के लिए बड़ा सा, लेकिन अभी हो नहीं पा रहा है, इस वजह से रह गया है। लेकिन आप लोगों ने काफ़ी सजेशन दिए हैं, बहुत से लोगों ने बोला था कोई पोस्टर लगा लीजिएगा या फिर कोलाब लगा लीजिएगा, स्टिकर लगा लीजिएगा। तो थैंक यू सो मच, बहुत अच्छे अच्छे आइडिया दिए हैं आप लोगों ने। लेकिन मैंने ये सोचा है ये लगाने के लिए, अब मैं लगा के दिखाऊंगी कैसा लग रहा है। और अब अभी मैं यहाँ पे बैठी हूँ सारा सामान फैलाकर। अभी थोड़ी देर पहले मैं अपने हस्बैंड के साथ में कपड़े वगैरह निकलवा रही थी। ये किट है मेरी शादी के टाइम की, ये देखिए बहुत पुरानी किट है, इसका हुक ये यहाँ से टूट चुका है, लेकिन है लगती मुझे बहुत प्यारी है, बट इसमें अभी कोई सामान नहीं है, तो मैं इसको अभी हटाकर अलग रखने वाली हूँ। दक्ष के कपड़े हैं जो कि ये छोटा हो गया था तो किसी को दे देने के काम आ जाएगा, सो ये निकाल दिया है मैंने। एंड अपने भी कपड़े निकाल लिए हैं। यहाँ पर आ, वो न्यू कपड़े हैं जो Aadya के हैं, एंड वो वहाँ पे वो देखिए जीन्स, Aadya की जीन्स और मेरा सूट थोड़ा सा सही करवाना है अभी टेलर से, तो कल शायद करवा देंगे मेरे हस्बैंड जी। और यहाँ पे जितने कपड़े डले ये Aadya के हैं ले जाने के लिए, ये दक्ष का, ये Aadya के, ये, ये पैंटीज़, गर्मी आ गई हैं, ये कैफरी, ये Aadya का हो गया है। एंड उस साइड ये रहे, ये Aadya का एक डला हुआ है। ये जो उसके कपड़े किनारे लगे हुए हैं पूरे, वो मेरे हैं।
तो अभी हम दोनों लोग मिलके ये बैग है वो लगाने वाले हैं। दक्ष के कपड़े कम हैं थोड़े से, क्योंकि दक्ष के कपड़े हम लोगों ने सर्दियों के हिसाब से लिए थे, गर्मियों के हिसाब से है नहीं, पुराने वाले थे वो पुराने हो गए हैं। और देखते हैं कुछ ना कुछ व्यवस्था करके तब हम लोग जाएंगे। कहाँ जाएंगे वो आप लोग बताएंगे कमेंट करके। तो चलिए फटाफट पहले बैग लगा लेते हैं, फिर उसके बाद इनको भी लगा के दिखाऊंगी कि ये कैसी लगती हैं।
मैंने बताया था हमको कहीं जाना है, कहाँ जा रहे हैं बताना ज़रूर, ससुराल जाऊंगी या मायके जाऊंगी। लोग यही दो जो ज़्यादा गेस करते हैं, तो मैंने सोचा चलो आ, पूछती हूँ आप लोगों से कितना जान पाए हमको, अभी कहाँ जाएंगे हम, मायके जाएंगे कि अपने ससुराल जाएंगे। वैसे मुझे उम्मीद है कि आप लोग सही सही जवाब दे देंगे। एंड यहाँ पे मैं बैग पैक कर रही हूँ, इंतज़ार कर रही थी ना कि शाम को जब ये आ, स्कूल से आ जाएंगे उसके बाद फिर हम बैग वगैरह लगाएंगे। तो अब तो काफ़ी टाइम हो गया है, करीबन करीबन चाय वगैरह पी के उसके बाद ही हमने ये काम शुरू किया है। आठ बज रहे हैं करीबन। तो यहाँ पर मैं आ, कपड़े हैं वो लगाने लगी हूँ। देखिए मैंने कुछ कपड़े अपने निकाल के रख लिए हैं, आधा दक्ष के कपड़े निकाल रही हूँ मैं। दक्ष के कपड़े थोड़े से कम हैं मुझे लगता है, क्योंकि दक्ष के जो कपड़े हैं हम लोगों ने सर्दियों में लिए थे, सर्दियों में हाँ लिए हैं, गर्मियों में जो लिए थे वो पुराने हो गए हैं। एंड अब इस बार ना गर्मियों के नए कपड़े लेने पड़ेंगे और इस वजह से दक्ष के कपड़े नहीं हैं एक तरीके के, कुछ ही हैं, जितने हैं उतने रख लूँगी। एंड कुछ जो कपड़े हैं उनको प्रेस भी करना है मुझे, तो वो प्रेस करके ही रखूँगी। तो यहाँ पे मैं अपने सूट वगैरह है वो लगा रही हूँ और कुछ पैकिंग मैंने आज ही कर ली है, कुछ मैं कल करूँगी, क्योंकि आज मैं सूट वगैरह की पैकिंग की है, कुछ साड़ियाँ भी लेके जाऊँगी तो वो भी पैक करूँगी। एक बैग और निकालूंगी जिसमें मैं Aadya के कपड़े लगाऊंगी कि इस बैग में ना कपड़े लग ही नहीं पा रहे पूरे। अच्छा एक बात और कहूँ, मैं ज़्यादा दिन के लिए नहीं जा रही हूँ, जहाँ भी जा रही हूँ, लेकिन कपड़े ज़्यादा हो ही जाते हैं। पता चला कहीं कहीं जाना पड़े तो फिर जो कपड़े हैं वो जो घर में जो पहन रहे हैं वो दूसरे हैं, कहीं जा रहे हैं तो वहाँ पे वहाँ के लिए दूसरे कपड़े, इस वजह से ना एक्स्ट्रा कपड़े रखने ही पड़ रहे हैं मुझे अपने। तो यहाँ पे मैं अपने एक्स्ट्रा कपड़े भी रख रही हूँ और Aadya के मैं दूसरे बैग में लगाऊंगी। एंड अभी makeup की किट भी लगानी है, बैंगल्स भी रखने हैं, बहुत सारा सामान है, बहुत सारा काम है जो कि मैं आज नहीं करूँगी, अब मैं कल ही करूँगी। जितना आज पैक हो जा रहा है उतना मैं कर ले रही हूँ और बहुत थक भी रही हूँ क्योंकि मुझे मुझे ही सारी चीज़ें देखनी है। एंड मेरे साथ मेरी हेल्प मेरे हस्बैंड करा रहे हैं। कैम ऑन कैम मतलब कैमरे के सामने ज़्यादा आकर नहीं कुछ दिखा रहे हैं, क्योंकि वो कैमरे के पीछे ही बहुत सारे काम कर रहे हैं, कपड़े निकालना, बच्चों के कपड़े निकालना, मुझे देना, मुझे बता भी रहे हैं कि किस तरीके से रखो। क्योंकि एक्चुअली ना सच बताऊँ, मुझे ना बैग ज़्यादा अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करना नहीं आता है। मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे से बैग लगा लेते हैं और जब भी हम कहीं जाते हैं तो वही बैग लगाते हैं मेरा, बट आज मैं लगा रही हूँ लेकिन इनसे पूछती जा रही हूँ, तो वही बताएंगे इस तरफ ये लगा लो, उस तरफ वो लगा लो। तो ये दक्ष के कपड़े हैं, दक्ष के कपड़े बहुत कम है, इस वजह से मैं अपनी ट्रॉली में ही अपने कपड़ों के साथ में ही साइड में लगा ले रही हूँ। और Aadya के कपड़े ज़्यादा हैं तो इसलिए उसके लिए अलग से बैग मुझे लगाना पड़ेगा, क्योंकि इस बैग में तो नहीं आ पाएंगे। एंड जो Aadya वाला बैग होगा जिसमें मैं Aadya के लिए कपड़े लगाऊंगी, उसी बैग में अपना makeup किट, बैंगल्स वगैरह सब रख लूँगी। और ज़्यादा कुछ तो नहीं ले जाऊंगी makeup में, बस एक एक चीज़ें होनी चाहिए, जैसे एक फाउंडेशन, एक लिपस्टिक, कंघा मेरा एक, एंड क्रीम, स्किन केयर छोटा मोटा सा, वही सब रख लूँगी, क्योंकि थोड़ा बहुत तो चीज़ें लेके जानी चाहिए। एंड ये वाला सूट बहुत अच्छा है, मैंने अमेज़न से मंगाया था दक्ष के लिए, रेड वाला। एंड बहुत से लोग पूछते हैं तो मैं बहुत जल्द इसका Review शेयर करूँगी, क्योंकि ये मैंने चार से पाँच बार धुल लिया है। धुलने के बाद भी ये कपड़ा इतना अच्छा है बच्चों के हिसाब के लिए, मतलब बच्चों का जो कपड़े होते हैं ना उनको बड़ा सोच समझ के लेना चाहिए। दो चार बार तो एक, ऐसा तो है नहीं एक ही बार धुल लिया, बच्चे दिन भर गंदा करते हैं, दिन में चार बार कपड़े बदलने पड़ते हैं, तो उनके अक्सर कपड़े धुलते रहते हैं, गंदे ज़्यादा होते हैं तो ब्रश से भी साफ करने पड़ते हैं। इसलिए कपड़े ऐसे लो काफ़ी दिन तक चलें, मतलब धुलने के बाद भी रगड़ रगड़ के। सो ये जो कपड़ा है बहुत अच्छा लगा मुझे, बहुत ज़्यादा प्रिंस सूट है एकदम, तो बहुत ही प्यारा लगता है। तो यहाँ पे दक्ष के कपड़े लग गए हैं, कुछ कपड़े मुझे थैले में दिख रहे हैं ना, वो मुझे सारे प्रेस करने हैं, टाइम नहीं मिल पा रहा था ना इस वजह से। इसमें मेरे हस्बैंड के और कुछ मेरे, कुछ मेरे बच्चे के कपड़े हैं जो कि प्रेस करने हैं, तो मैंने दक्ष के कपड़े निकाल लिए हैं प्रेस करने के लिए। एंड Aadya का मैं लहंगा ज़रूर लेके जा रही हूँ, क्योंकि Aadya को शौक़ है। मान लो हम पहुँच गए और Aadya बीच में रोने लगी किसी दिन, मम्मी मुझे लहंगा ही पहनना है, तो फिर ख़रीदना तो अच्छी बात नहीं है क्योंकि इतने रखे हैं। और ये मैंने साड़ी से बनवाया था लहंगा, बहुत ही प्यारा लहंगा लग रहा है, सॉफ्ट है, बच्चों के लिए ठीक है। तो मैंने साड़ी एक्स्ट्रा थी मेरे पास और फिर मेरा मन किया था कि इस साड़ी का लहंगा ही बनवा दूँ Aadya के लिए, तो मैंने बनवा दिया था। एंड यहाँ पे सारे Aadya के कपड़े किनारे कर दिए हैं जो कि अलग बैग में लगेंगे। मेरे और दक्ष के कुछ कपड़े लग गए हैं, कुछ कपड़े पड़े हुए हैं, ये प्रेस करने हैं, तो कल मुझे टाइम मिलेगा तो मैं इन कपड़ों को प्रेस कर दूंगी। अभी फ़िलहाल तो मैंने जितना हो सका है मैंने पैक कर दिया है, क्योंकि अभी मुझे खाना भी बनाना है। खाना मतलब दाल तो बन चुकी है, मुझे फ्राई करनी है, रोटियां बनानी है, फिर डिनर करेंगे, वो घर किचन का साफ वाफ करके तब जाके लेटने जाएंगे। तो बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये वाला जो सूट है ये मैंने यही लोकल शॉप से लिया था, और ये वाला सूट थोड़ा सा ऊपर से जब कोटी डाल दो तो मोटा हो जाता है, तो मतलब ले चलेंगे ताकि सर्दी बच्चों के हिसाब से तो हल्की फुल्की ठंड तो है ही, तो दक्ष पहनेगा तो ठीक रहेगा, अंदर इनर वगैरह पहनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड कुछ ये Aadya के टॉप है, दक्ष का कुर्ता पजामा है। कुर्ता पजामा ज़रूर लेके जाऊंगी क्योंकि एक तो फुल भी है और गर्मी भी आ रही आ गई है, तो उसके लिए भी ठीक है। एंड इससे अच्छा भी लगता है, इसके ऊपर कुर्ता पजामा अच्छे भी लगते हैं। मैं सोच रही हूँ एक दो और बनवा दूंगी इसके लिए। तो यहाँ पे देखिए एक ट्रॉली बैग तो कंप्लीट हो गया है। ये जो बैग है इसमें सारे नए कपड़े हैं एकदम कोरे, जो पहने ही नहीं गए हैं।
वो Aadya के हैं जो कि उठा के रखने वाले अभी हमें। एंड और जो भी पैकिंग है वो मैं कल करूँगी। तो आज मेरी पैकिंग यही ख़त्म होती है क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गई थी मैं, बहुत ज़्यादा।
Hi Friends, तो यहाँ पे जो हम लटकाने वाले थे वो झूमर, वो कल लटकाएंगे क्योंकि अभी बहुत टाइम हो गया है। मैं टाइम बताऊँ तो रात के बज रहे हैं साढ़े ग्यारह और ये देखो दोनों के दोनों जग रहे हैं, एक वो बैठी एक ये बैठा, दोनों जग रहे हैं, बिल्कुल भी नींद नहीं है। हम लोग सोच रहे हैं कि ये सो जाएं तो मैं भी थोड़ा सा एडिटिंग वगैरह भी कर लूँ, लेकिन नहीं हो पाएगा। बारह बजे से पहले दोनों बच्चे नहीं सोएंगे और जब तक ये नहीं सोएंगे तब तक मेरा कोई काम नहीं होगा। और अभी थोड़ी देर पहले लाइट भी ऑफ़ कर दी थी, लेकिन फिर से ऑन करनी पड़ी मुझे ताकि मैं आप लोगों से बात कर सकूं। मैंने कोशिश की थी लाइट ऑफ़ करके इन दोनों को सुलाने की, वो तो सो जाएगी थोड़ी देर में, लेकिन ये ये नहीं सोएगा, ये ये बहुत शरारती है ये। और ये देखो कैसे बिजी है अपनी दूध की बोतल के साथ में बिजी है। इधर देख लो, इधर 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 देख लो, इधर इधर देख लो। अच्छा दो दांत दिखा दिए हमने, कैसे कैसे बाबू कैसे <laughs> अपने दो दांत दिखा दिए सभी को। तो मुझे भी आ रही है बहुत तेज़ नींद, आंखों से पता चल रहा होगा। सो इस वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ एंड मिलती हूँ कल एक अच्छे से व्लॉग के साथ में। एंड आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि हम लोग कहाँ, मतलब हम कहाँ जाने वाले हैं। एंड आप लोगों के कमेंट का बहुत इंतज़ार रहेगा हमको। मिलती हूँ कल, तब तक के लिए bye, good night, take care, thank you for watching,
Bye bye.
आहा बाय।
Bye.